So welcome to jvr दोस्तों, आज की अपडेट है आपकी Work From Home अपॉर्चुनिटी के साथ, जहां पे आपकी सैलरी चार लाख इक्यावन हज़ार छः सौ एल पी ए होने वाली है। और अगर आप फ्रेशर हैं तो डेफिनेटली इस वीडियो को देखें, क्योंकि फ्रेशर कैंडिडेट को स्पेशली एडवांटेज मिलने वाला है। और अगर आप यहाँ पे अपनी फैमिली को और अपने आप को भी सुरक्षित रखना चाहते हैं तो कंपनी के एंड से आपको इंश्योरेंस भी मिलने वाला है। तो इस वीडियो के अंदर आपको एक कंक्लूजन मिलने वाला है। अगर आपको एक जॉब चाहिए Work From Home, अगर आपको सैलरी चाहिए साढ़े चार लाख रुपए, अगर आप फ्रेशर हैं तो डेफिनेटली इस जॉब को अप्लाई करें। अब वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि इस वीडियो में ही मैं आपको पूरा प्रोसीजर बताने वाला हूँ, क्या रिक्वायरमेंट है, क्या स्किल सेट है और सारी चीज़ें विद ऑफिशियल वेबसाइट। क्योंकि अगर आप ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू अप्लाई करते हैं तो आपको सिंगल पैनी, एक पैसा भी जेब से खर्च नहीं करना और आप इस जॉब को ईजिली वे में अप्लाई कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को डिटेल में जानते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों हम आ चुके हैं ऑफिशियली वेबसाइट पे, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। अब यहाँ पे पहुँचने के लिए आपको लिंक पे क्लिक करना है। आप हमारी वेबसाइट पे जाएंगे, गो थ्रू करेंगे सारी इन्फॉर्मेशन, अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे और फाइनली आप ऑफिशियली वेबसाइट पे आ जाएंगे, जहाँ पे हम सबसे लास्ट में चलते हैं, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हमेशा लास्ट में होती है। तो यहाँ पे लिखा है कि पर्क्स के अंदर की फर्स्ट रिमोट आपकी ये जॉब है। रिमोट मतलब Work From Home होता है, तो आप घर पे अपने इंडिया के अंदर, अपने डिस्ट्रिक्ट के अंदर किसी भी एरिया से आप बिलोंग करते हैं, अगर आपके पास इंटरनेट कनेक्शन है तो ये जॉब भी आपकी हो सकती है। सेकेंडली आपको यहाँ पे हेल्थ इंश्योरेंस मिलने वाला है, आपको और आपकी फैमिली को भी, तो जो, जो आपका फ्यूचर है वो काफ़ी ज़्यादा सिक्योर रहेगा। थर्ड वन, अगर हम सैलरी की बात करें तो आपको C T C four lakh fifty one thousand six hundred rupees होने वाला है पर एनम। तो काफ़ी सारे लोग बोलेंगे यार इन हैंड सैलरी कितनी मिलेगी, मंथली सैलरी में कितनी मिलेगी, तो you can consider eight कि आपकी thirty two to thirty five thousand rupees per month आपकी इन हैंड सैलरी रहेगी, जो आपको फाइनली यूटिलाइज करने को मिलेगी एंड रेस्ट ऑफ दी चीज़ें आपके फ्यूचर के लिए बेनिफिशियल रहेंगी। तो ये थे आपके वो पर्क्स जो आपको एक्साइटेड करेंगे इस जॉब को अप्लाई करने के लिए। अब ये जॉब है क्या एग्जैक्टली, काम क्या आपको करना है उसको थोड़ा सा समझते हैं। तो जॉब में टॉप पे लिखा है कस्टमर सर्विस क्वालिटी एग्जीक्यूटिव की आपकी जॉब है। एग्जीक्यूटिव लेवल पे आप काम करेंगे, कस्टमर ओरिएंटेड आपका वर्क रहेगा, उनकी क्वालिटी पे आप मेजरली फोकस करेंगे। जो कंपनी है उसका नेम है डिटो। डिटो एक कंपनी है जो कि बैक करते हैं जीरोधा। अब जीरोधा भी एक आपकी कंपनी है जो stock market के पर्सन है, जिन्होंने शेयर बाजार के अंदर सुना है तो उनको जीरोधा के बारे में ज़रूर पता होगा। तो डिटो यहाँ पे एक इंश्योरेंस बेस्ड कंपनी है जिसके अंदर रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ कंपनी के अंदर आपकी क्या होने वाली है उसको थोड़ा सा समझते हैं। तो पहले पे लिखा है कि आपको कॉल को मॉनिटर करना है एंड प्रोवाइड करना है आपको insight to improve current process. तो बेसिकली आपको कॉल को मॉनिटर करके कि एग्जैक्टली आप कहाँ पे काम करें, किस तरीके से काम करें जिससे आपकी चीज़ें ग्रोथ पे रहें। तो मॉनिटरिंग वाला पार्ट आपका यहाँ पे होने वाला है। सेकेंडली आपको असिस्ट करना है डेवलपिंग के अंदर, क्रिएटिंग के अंदर, इम्प्लीमेंटेशन, क्वालिटी प्रोसेस। तो कोई भी चीज़ अगर डेवलप हो रही है या न्यूली बिल्ड हो रही है या उस चीज़ को ऑलरेडी रन किया जा रहा है, तो वहाँ पे कैसे आप क्वालिटी को इन्हेंस कर सकते हैं, तो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मेजरली रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होने वाली है। नेक्स्ट है आपको गैदर करनी है इन्फॉर्मेशन। ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मतलब आप अपने प्रोडक्ट का फीडबैक लेके उसकी क्वालिटी को इम्प्रूव कर सकते हैं। तो अगर आपको ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलती है, ज़्यादा से ज़्यादा डेटा मिलता है, तो आप अपनी चीज़ों को इम्प्रूव कर सकते हैं। ये रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आपके कंधों पे रहेगी। लास्ट है कि आपको डेवलप करना है कस्टमर सपोर्ट क्वालिटी के स्टैंडर्ड को कि, कि एग्जैक्टली क्या स्टैंडर्ड आपका होना चाहिए जिससे जो कस्टमर है वो यहाँ पे हैप्पी रहे और एक अच्छा फीडबैक आपके साथ शेयर करें। अब आपके मन में काफ़ी सारे डाउट्स आएंगे, यार ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको अगर निभानी है तो क्या स्किल सेट की डिमांड कंपनी कर रही है, तो थो-, तो थोड़ा सा इसको भी कंसिडर करते हैं। तो पहली आपके यहाँ पे एक्सपीरियंस एंड स्किल्स की डिमांड के अंदर आता है कि अगर आपके पास zero to three year experience है तो आप इस जॉब को अप्लाई कर सकते हैं, मतलब फ्रेशर डेफिनेटली अप्लाई कर सकता है। और if you have some experience छः महीने, एक साल, दो साल, तीन साल, तो आपके सिलेक्शन के चांसेस इंक्रीज हो जाएंगे। अब यहाँ पे एक पॉइंट मैं कंसिडर करना चाहूँगा जो आप सब लोगों की मेजर प्रॉब्लम है। फॉर एग्जांपल इस जॉब को हमारी वीडियो देखने के बाद दो सौ परसेंट अप्लाई करते हैं। नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करूँ अप्रॉक्सीमेटली फोर्टी टू फोर्टी फाइव। अब दो सौ में से सौ कैंडिडेट हैं जो फ्रेशर हैं, सौ कैंडिडेट हैं जो एक्सपीरियंस हैं। अब यहाँ पे जो सौ कैंडिडेट एक्सपीरियंस है, कंपनी उनको हायर करना अपनी फर्स्ट प्रायोरिटी को कंसिडर करेगी, क्योंकि उसको वो कैंडिडेट मिल रहा है जिसके पास ऑलरेडी नॉलेज है, या वो फ्रेशर को भी हायर करेगी बट अगर उसके पास कुछ एड ऑन स्किल होगा, वो स्किल जो यहाँ पे एडवांटेज दे सकता है, समझ रहे हैं। तो आपको अब समझना पड़ेगा कि, कि जॉब है और जॉब हमारे यूट्यूब चैनल के थ्रू लोगों को मिलती भी है, पर वो जॉब आप अगर डिज़र्व करते हो तो उस चीज़ को आपको समझना होगा। यहाँ पे काफ़ी सारे कैंडिडेट हैं जो जॉब डिज़र्व नहीं करते पर वीडियो देखते हैं, जॉब अप्लाई करते हैं, जॉब नहीं मिलती, देन आफ्टर कमेंट करते हैं। मैं उनको बिल्कुल गलत नहीं बोल रहा, बस उनसे मैं एक रिक्वेस्ट करूँगा कि आप दोबारा कमेंट करें, पर इस बार कमेंट के अंदर ना थोड़ा सा अपने बारे में हल्का सा हमें गाइड करें कि आपकी लोकेशन क्या है, आपकी क्वालिफिकेशन क्या है और आपको किस इंडस्ट्री के अंदर या किस कंपनी के अंदर जॉब चाहिए, जिसे हम मैच करेंगे कि क्या आप उस जॉब को डिज़र्व करते हैं, क्या एग्जैक्टली आप उस कंपनी को या उस प्रोफाइल को डिज़र्व करते हैं। तो अगर आप ये सब इन्फॉर्मेशन कमेंट में शेयर करेंगे या अगर आपको कोई प्राइवेसी कंसर्न है तो आप हमें मेल भी शेयर कर सकते हैं, तो वहाँ पे हम आपको पर्सनली रिवर्ट बैक करेंगे और ट्राई करेंगे कि मैं इंडिविजुअली एक एक पर्सन से कनेक्ट होके उनको मैं उनको उनका माइलस्टोन अचीव करवा सकूं। तो इस चीज़ को आप थोड़ा सा अच्छे से फोकस करिएगा। नेक्स्ट चलते हैं, आपका स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन स्किल होने चाहिए, देन आपका कस्टमर सर्विस स्किल्स आपके पास होने चाहिए, strong sense of ownership and leadership quality होनी चाहिए, Excellent listening and analytic skills होने चाहिए। आप देख रहे हैं एनालिटिक स्किल्स अगर आपके पास हैं या आपने ये सीवी के अंदर अपना वर्ड मेंशन करा है तो ही आपका सीवी यहाँ पे शॉर्टलिस्टेड होगा। अगर आपने मेंशन कुछ नहीं करा स्किल्स में से अंदर तो बिल्कुल आपको रिवर्ट बैक नहीं आएगा। लास्ट है आपका ability to communicate and collaborate effectively. तो मतलब अगर आप यहाँ पे कम्युनिकेट कर रहे हैं या किसी से कोलैब कर रहे हैं, कोई मर्जर कर रहे हैं, तो आप उसे बहुत अच्छे से करें जिससे कंपनी का रेवेन्यू यहाँ पे इंक्रीज हो। तो in quite simple thing, customer centric approach है, अच्छे कम्युनिकेशन स्किल है, बेसिक नॉलेज है, तो आप इस जॉब को डिजर्व करते हैं। अगर मैं क्वालिफिकेशन की बात करूँ, इस क्वाइट सिंपल, अगर आपकी ग्रेजुएशन भी कंप्लीट है यू कैन अप्लाई, तो कोई मेजरली क्वालिफिकेशन बैरियर नहीं है। इनफैक्ट अगर आप 12th पास हैं और if you have some experience तो you can also apply this job. उसके बाद एप्लीकेशन प्रोसीजर के अंदर बहुत सिंपल एंड शॉर्टेड इन्होंने रखा गया है, मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ कि जो भी एप्लीकेशन आएंगे we will send you a link via email to record a short video resume. अब देखिए short video resume and please take the time, check your inbox and record the same as this process is mandatory. अब यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन करता हूँ। बेसिकली आपको अप्लाई नाउ पे जाना है और अपनी सारी इन्फॉर्मेशन को सबमिट करना है, resume, name, email, mobile number, experience, notice period, current CTC and they have a some question जिनके आंसर आपको करने हैं। एक छोटा सा फॉर्म है, आप इसको अच्छे से रीड आउट करना और अच्छे से फिलअप करना। उसके बाद जो मेल आईडी आपने मेंशन करी है वहाँ पे आपको एक यूआरएल लिंक आएगा, उस यूआरएल लिंक पे सारी इन्फॉर्मेशन है और आपको एक वीडियो रिज्यूमे वहाँ पे शेयर करना। अभी वीडियो रिज्यूमे क्या होता है, ये होता है simple, you have your 3 minutes या यू हैव योर 5 मिनट। अपना वेबकैम ऑन करो, वेबकैम मतलब लैपटॉप हो तो वेल एंड गुड, नहीं है तो अपना मोबाइल ऑन करो और मोबाइल पे वीडियो रिकॉर्ड करते समय tell me about yourself, क्या tell me about yourself, इस क्वेश्चन का आंसर दो, जहाँ पे आप अपना नेम, अपनी क्वालिफिकेशन, अपना एक्सपीरियंस कि why should we hire you, इस टाइप की चीज़ें रिकॉर्ड करो और उसके बाद ये सारी चीज़ें सबमिट कर दो। देन आफ्टर आपका यहाँ पे नेक्स्ट राउंड होगा और आप फाइनल होते चले जाएंगे जैसे जैसे आपके राउंड कंप्लीट होंगे और आपको जॉब मिल जाएगी, जहाँ पे इन हैंड सैलरी 35,000 के अराउंड रहेगी। तो ये पूरा का पूरा प्रोसीजर है। जॉब मिलना इतना आसान नहीं है जितना ये यूट्यूबर्स या जितना आपको दूसरे पर्सन बताते हैं। इट इज़ डिफ़िकल्ट और ये सच्चाई है। अब मैं आपको रियलिटी हिट कर रहा हूँ तो आप समझ के चलिए मेरे पास व्यूज़ कम आएंगे, मेरे लोग कम वीडियो देखेंगे, पर जितने भी देखेंगे अपने करियर को बिल्ड करेंगे। तो थोड़ा सा आप इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिए, चूँकि रियलिटी वीडियो बहुत कम है यूट्यूब चैनल पे, जिससे आपके दोस्त, आपके कलीग सही इन्फॉर्मेशन यहाँ पे जान पाएँ। और मैं सचिन चौहान हमेशा की तरह आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो के नेक्स्ट कंटेंट पे। But till then keep learning, keep growing and keep watching jvr।